Welcome to new lesson. अभी लास्ट लेसन में हमने सीखा था कि कैसे आप गूगल शॉपिंग एड बना सकते हो फाइनली। इससे पहले हमने conversion tracking बाकी सारी चीजें सीखी थी। हमने जो conversion tracking की थी वो की थी हमने थ्रू अ प्लगइन। वो जो हमने conversion tracking की थी वो बाय डिफॉल्ट सबसे आसान तरीका है Google Ads में वू कॉमर्स का conversion track करने के लिए। बट कई बार क्या होता है कि वो प्लगइन बाकी प्लगइन्स के साथ क्लैश होता है या कई बार थीम के साथ क्लैश होता है, तो वो सही से conversion track नहीं करता। अगर ऐसी सिचुएशन आ रही है जहां वे वो प्लगइन conversion track नहीं कर रहा, तो हम conversion track कर सकते हैं थ्रू गूगल टैग मैनेजर। ठीक है, तो इस लेसन में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे हम conversion track कर सकते हैं through Google tag manager, right. अभी देखो क्या है, जैसे मैं अपनी वेबसाइट पे जाता हूं और मैं यहां से product add to cart करता हूं। अगर ये वाला एक product हम ऐड टू कार्ट करते हैं और अगर मैं ये वाला product परचेज करता हूं तो ये मैं थैंक यू पेज पे आ गया और यहाँ पे मैंने इंस्टॉल किया है गूगल टैग असिस्टेंट प्लगइन, है ना, गूगल टैग असिस्टेंट। इस प्लगइन के थ्रू आप ये देख सकते हो कि कौन कौन सा गूगल टैग फायर हो रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि वो conversion tracking वाला टैग फायर नहीं हो रहा फॉर सम रीजन, राइट। तो अगेन वो किसी चीज के साथ कंफ्लिक्ट कर रहा होगा। सो, अगर ऐसी सिचुएशन आती है तो उस केस में हम यूज करेंगे Google tag manager, right. So मैं वापस जाता हूं वेबसाइट पे। अब कैसे ये करना है प्लीज आप ध्यान से देखिएगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको जाना है Google Ads में और नया कन्वर्जन इवेंट बनाना है, राइट। तो मैं यहाँ गूगल एड में गया, मैं टूल्स एंड सेटिंग्स में गया और मैं गया कन्वर्जन्स के अंदर। आपके पास यहाँ पे या तो प्लस का ऑप्शन आएगा जिसपे कन्वर्जन लिखा होगा, तो मैं इसे क्लिक करता हूं और ये हमें लेनी है वेबसाइट और मैं ये मैं ट्रैक कर रहा हूं परचेज, तो मैं इसको लूंगा परचेज। कन्वर्जन नेम मैं ले लेता हूं Google Ads परचेज और यहाँ पे लेना है use different value for each conversion और यहाँ पे एक डिफॉल्ट वैल्यू लेनी है, राइट, कि और अगर कोई वैल्यू नहीं है तो क्या वैल्यू ले, तो हम डिफॉल्ट वैल्यू ले लेते हैं सौ रुपए। यहाँ पे लेना है एवरी, इधर आपको कोई चेंज नहीं करना, इधर आपको कर देना है इसको अनचेक, है ना। ये जो एनहांस सीपीसी है, अगर आप इसको चेक रखोगे तो गूगल एनहांस सीपीसी लगा सकता है आपके बिड्स पे, जिससे कि आपकी एड्स बिडिंग महंगी हो सकती है। देन आपको करना है क्रिएट एंड कंटिन्यू, देन आपको करना है यूज गूगल टैग मैनेजर। ठीक है, प्लीज आप ध्यान से देखिएगा आगे। आपको वापस जाना है गूगल टैग मैनेजर पे, आपको करना है ऐड अ न्यू टैग, ठीक है, ऐड अ न्यू टैग।
ये करने से पहले मैंने आपको लास्ट लेसन में सिखाया था कि कैसे हमें गूगल टैग मैनेजर इंस्टॉल करना है, राइट। और हमने ये भी सीखा था कि हमें वहां पे एक दो बटन्स भी चेक करने हैं जो कि थे रीमार्केटिंग वाले और वो बाकी सारी चीजें, है ना, तो वो आपको चेक करने हैं। और यहाँ पे आप इसको लिखो गूगल conversion tracking, ठीक है। देन आप जाओ टैग कॉन्फ़िगरेशन में, ठीक है, और यहाँ पे आप लोग Google ads conversion tracking, conversion ID पूछ रहा है आपसे, आप वापस आ जाओ यहाँ पे और यहाँ से आप ले लो कन्वर्जन आईडी, राइट। ये देख लो आगे स्पेस तो नहीं है। देन आ जाओ कन्वर्जन लेबल पे और ये रहा आपका कन्वर्जन लेबल, तो ये ले लिया मैंने कन्वर्जन लेबल, ठीक है, स्पेस हटा दो। देन आपसे पूछ रहा है कन्वर्जन वैल्यू, ठीक है, कन्वर्जन वैल्यू। अब हमें जो अपनी कन्वर्जन वैल्यू है वो डायनामिकली फिल करनी है, ठीक है, डायनामिकली। तो उसके लिए मैं क्या करूंगा, इसको क्लिक करूंगा, देन मैं इस प्लस को क्लिक करूंगा और इसको मैं लिख देता हूं टोटल वैल्यू, ठीक है, टोटल वैल्यू। देन आप इसे प्लस करोगे और यहां पे आप लोगे डेटा लेयर वेरिएबल, ठीक है, डेटा लेयर वेरिएबल। और आपसे पूछ रहा है यहाँ पे डेटा लेयर वेरिएबल नेम, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको एक नीचे चीज ये शीट दे दूंगा, यहाँ पे आप देख रहे हो फॉर रेवेन्यू, है ना, तो ये जो यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है you just need to copy this for revenue वाला और ये आपको यहाँ पेस्ट करना है, ठीक है। टोटल वैल्यू ये आपको नीचे शीट मिल जाएगी, बटन क्लिक करोगे इस वीडियो के नीचे तो जो फॉर रेवेन्यू में लिखा है इसको आपको कॉपी करना है पूरा और यहाँ पेस्ट करना है और आपको ये करना है सेव, ठीक है जी, बहुत ही ज्यादा सिंपल। अब आ गया यहाँ पे टोटल वैल्यू। अब जो भी टोटल वैल्यू होगा वो डायनामिकली फिल हो जाएगा। देन पूछ रहा है ऑर्डर आईडी, है ना, तो वापस आपको एक क्लिक करना है और देन आपको ये प्लस क्लिक करना है और देन आपको यहाँ पे करना है टोटल, नहीं sorry not total, order ID, ठीक है, आपको ये क्लिक करना है। देन आपको लेना है डेटा लेयर वेरिएबल, देन आपको यहाँ आना है और आपको ये नीचे से कॉपी करना है। अब आपको कॉपी करना है ऑर्डर आईडी वाला, ठीक है, ये आप कॉपी करोगे, आप यहाँ पेस्ट करोगे, स्पेस हटा देते हैं और आप इसे करोगे सेव, ठीक है, बिल्कुल ही आसान। करेंसी कोड में आप डाल दो आईएनआर, ठीक है। और अब आओगे ट्रिगरिंग पे, ठीक है, ट्रिगरिंग, ट्रिगरिंग को क्लिक करोगे और यहाँ पे प्लस है, इस प्लस को क्लिक करोगे और यहाँ पे लिखोगे थैंक यू, ठीक है, इसको क्लिक करोगे और यहाँ पे आप नॉर्मल थैंक यू नहीं लेंगे हम, यहाँ पे हम लेंगे कस्टम इवेंट, ठीक है, कस्टम इवेंट, इवेंट का नाम पूछ रहा है तो ये देखो मैंने इवेंट का नाम लिखा हुआ है इवेंट, तो इवेंट ये वाला आप यहाँ से कर लोगे कॉपी और यहाँ कर दोगे पेस्ट और इसको कर दोगे सेव, ठीक है, बहुत ही आसान। और इसे यहाँ से कर दो सेव और इसे कर दो यहाँ पे सबमिट, पब्लिश, कंटिन्यू। हो गया जी। वापस आ जाओ वर्क स्पेस पे, यहाँ से देखो डन कर दिया था, इसको यहाँ से नेक्स्ट कर दो और इसको यहाँ से डन कर दो। यहाँ वापस आ जाओ और यहाँ पे देखो ऑप्शन है, एक बार फिर से सबमिट कर दो, सबमिट कर देता हूं दोबारा इसको, परफेक्ट। वापस आ जाता हूं वर्क स्पेस पे और यहां से मैं इसको करता हूं प्रीव्यू, ठीक है। ये जो शीट है इसका लिंक मैं आपको नीचे दे दूंगा, वहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं, राइट। अब वापस जाते हैं वर्डप्रेस पे, एक प्रोडक्ट इसको रिफ्रेश करते हैं, कंट्रोल एफ फाइव हार्ड रिफ्रेश, ठीक है। अब एक नया प्रोडक्ट ऐड करके देखते हैं और अब देखते हैं कि सही इंफॉर्मेशन आ रही है कि नहीं आ रही। सो, इसको ऐड टू कार्ट करो, इसको मैंने ऐड टू कार्ट किया और इसको करते हैं प्लेस ऑर्डर, प्लेस ऑर्डर हो गया। अब ऊपर जाओ, ये रहा गूगल टैग असिस्टेंट जो प्लगइन इंस्टॉल किया मैंने, क्रोम एक्सटेंशन, इसे क्लिक किया। अब आ रहा है देखो Google Ads conversion tracking, इसे क्लिक करो। अब देखो आ रहा है कन्वर्जन वैल्यू कितनी है ग्यारह सौ इक्यासी, ये रहा ग्यारह सौ इक्यासी और करेंसी आईएनआर, ठीक है, एकदम सही से अब हमारा ट्रैक हो रहा है। तो अगर आपका प्लगइन से ट्रैक हो रहा होगा वेल एंड गुड, अगर नहीं हो रहा होगा then you can do this, ठीक है। और ये जो शीट है ये नीचे लिंक है इस वीडियो के, वहां से आपको मिल जाएगी, ठीक है जी। Again thank you so much for watching this video.